27 तारीख वो लास्ट डेट है जिस दिन की आप टीम इंडिया की कोचिंग पद के लिए अप्लाई कर सकते हो। आपसे मेरा मतलब है उन सभी एलिजिबल लोगों से जो कि इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए, सिनेरियो यही गौतम गंभीर के नाम को लेकर काफी बातें चल रही है। bcci के दबे सोर्सेज की तरफ से भी कहा जा रहा है कि गंभीर को बनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन गंभीर क्योंकि अभी kkr के साथ में एक एग्रीमेंट में है और जो कि बातें बताई जा रही हैं कि भैया ये 10 साल का टोटल एग्रीमेंट है, तो वो भी थोड़ा बहुत दिक्कत खड़ी कर सकता है। बट फिर टीम इंडिया के कोच की पोजीशन की जब हम बात करते हैं तो ये पोजीशन ही एक अलग मायने रखती है। एंड सबसे बड़ी बात, इस पोजीशन के कारण आपको दुनिया भर में जो नाम मिलेगा वो बात अलग ही है। तो गौतम गंभीर इस चीज को भी मिस नहीं करना चाहेंगे। बट ऑब्वियस सी बात है, वो कोलकाता के साथ भी दगा नहीं कर सकते जो उनके साथ में तब खड़ी रही जब कोई और उनके साथ नहीं खड़ा था। तो आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे फैक्टर्स के बारे में बात करने वाले हैं जो ये मेक श्योर करते हैं कि भैया गौतम गंभीर आखिर क्यों एक परफेक्ट सूटेबल कैंडिडेट हैं टीम इंडिया की कोचिंग के लिए, वो आपको मैं बताता हूं। सबसे पहले तो गंभीर के अगर हम एक्सपीरियंस की बात करें, गंभीर को भी ipl में अभी तक करीब करीब 16 साल हो चुके हैं और इन सभी सालों में ऑलमोस्ट वो हेयर एंड there करके कहीं ना कहीं किसी ना किसी टीम के साथ में जुड़े ही रहे थे संन्यास लेने के बावजूद भी। और टीम इंडिया की तरफ से अगर हम लोग बात करें तो गंभीर ने टेस्ट, वनडे, टी ट्वेंटी सब कुछ ही खेला, बल्कि 2007 और 2011 का जो वर्ल्ड कप था उस वर्ल्ड कप टीम का ये हिस्सा भी रहा और सिर्फ हिस्सा नहीं रहे बल्कि इन्होंने कंट्रीब्यूट भी किया। चाहे आप 2007 के t20 world cup final की बात कर लें या फिर आप 2011 के वनडे वर्ल्ड कप की फाइनल की बात कर लें, बंदे ने हर जगह पर अपना कंट्रीब्यूशन दिया है। तो इससे एक बात तो बिल्कुल प्रूव होती है कि यार ये बंदे के पास में एक्सपीरियंस बिल्कुल अकूट है। टी ट्वेंटी की बात करें, ipl की बात करें तो गंभीर 2012 और 2014 में भी ये ट्रॉफी जीत चुके हैं, तो उनके पास में इस मतलब टीम को जीत दिलाने का भी बढ़िया कौन सा कॉन्फिडेंस है। तो ये जो पूरा का पूरा एक एक्सपीरियंस है, इस एक्सपीरियंस का उपयोग bcci भी करना चाहता है। दूसरी बात, जो मोटिवेटिंग फैक्टर है गंभीर में वो बहुत ज्यादा जरूरी है। जरूरी इन द सेंस ये है कि जब कोई खिलाड़ी अपने पीक परफॉर्मेंस को नहीं दे रहा होता है एंड ऑब्वियसली बात है उसको लग रहा होता है कि नहीं यार कॉन्फिडेंस में थोड़ा सा कम हो रहा है या उसका कॉन्फिडेंस जो है कम पड़ रहा है, तो अमूमन वो ये कोशिश करता है कि यार उसको कोई ऐसा प्लेयर मिल जाए सीनियर जिससे कि वो बात करके अपने उस जोन से बाहर निकल सके। And Gambhir is that kind of player जो आपको उस जोन में लेकर जाएगा जहां से आपको लगेगा कि नहीं भाई अभी तो मैं करेगा। सुनील नारायण के बारे में बात कर सकते हैं, आंद्रे रसल के बारे में बात कर सकते हैं, हम ये कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि अपने आप में कहीं ना कहीं खोते जा रहे थे। इन खिलाड़ियों को समझ में नहीं आ रहा था कि हमारी क्या वर्थ है, लेकिन इस बार kkr के साथ में गौतम गंभीर जुड़े और उसके बाद में सुनील नारायण का जो हमने पूरा एक ट्रांसफॉर्मेशन देखा उसके बारे में क्या बोलेंगे। बंदे ने जिस तरीके से रन कूटे, जिस तरीके से विकेट निकाले, वो सब लाजवाब था। गौतम गंभीर इस समय पर इस चीज को भी फोकस कर रहे हैं कि आखिर इस टीम में कैसे वो नए बॉलर्स को पैदा करें, जैसे वैभव अरोड़ा, हर्षित राणा के बारे में हम बात कर सकते हैं। तो kkr के लिए दो bowlers as a future prospect भी काफी अच्छे निकल कर आए।
इसके अलावा गंभीर में जो मैंने मोटिवेटिंग फैक्टर की बात करी, उसके अलावा सबसे बड़ी बात यह है कि टीम के जो सीनियर खिलाड़ी हैं उनके साथ में गौतम गंभीर की जो ट्यूनिंग है वो काफी शानदार है। हाँ, कोहली को लेकर आप जरूर कह सकते हैं कि यार कोहली से तो पटती नहीं है गंभीर की, फिर आप कैसे कह सकते हो। बट अगर हम इस बार के ipl मैच की बात करें और फिर अश्विन के साथ जो पॉडकास्ट में उन्होंने कहा उसकी बात करें, तो गंभीर अब इस बात को समझ चुके हैं कि लड़ाई झगड़े से और मैदान के ऊपर भिड़ने से कुछ होता जाता नहीं है, बल्कि लोगों को सिर्फ बात करने के लिए मसाला मिलता है और रिश्ते क्रिकेटर्स के खराब हो जाते हैं। एंड जाहिर सी बात है, गौतम गंभीर आज की तारीख में वो खिलाड़ी हो चुके हैं जो कि अपनी नेटवर्किंग के ऊपर ज्यादा अच्छे से काम कर रहे हैं। और यही कारण रहा कि जब चिन्नास्वामी स्टेडियम में कोलकाता और कोहली मिले तब दोनों गले मिलकर एक दूसरे से हंसते खिलखिलाते हुए बात कर रहे थे। इस एक वीडियो मैसेज से ये बात भी समझ में आती है कि गौतम गंभीर को भी अब कहीं ना कहीं पता है कि अगर जीवन में आगे बढ़ना है तो ये लड़ाई झगड़े जो है ये तो भैया छोड़ने ही पड़ेंगे। हालांकि बहुत तरीके से यहाँ पर चीजें हुई हैं और इन चीजों को लेकर जो डेवलपमेंट हो रहे हैं वो डेवलपमेंट भी काफी अच्छे हैं। इसके अलावा एक और जो मेन चीज सामने आ जाती है वो ये है कि गंभीर का जो एग्रेशन है आप हमेशा उसको नेगेटिव तरीके से नहीं ले सकते। मतलब अगर हम लोग लास्ट ईयर ही बात करें जब लखनऊ सुपर जायंट्स का पूरा मैटर हो गया था नवीन उल हक के साथ में, उस मैटर में गंभीर की जो पोजीशन थी, गंभीर उसमें काफी स्ट्रांग तरीके से अपने टीममेट्स के साथ में खड़े हुए थे। और देखो, एक खिलाड़ी के तौर पर आपका अपने टीम के खिलाड़ियों के साथ खड़े होना काफी ज्यादा जरूरी होता है। अगर आप अपनी टीम के खिलाड़ियों के साथ स्टैंड नहीं ले रहे हो तो सामने वाले बंदे को ये बात समझ में आ जाएगी कि भैया ये तो कोई और ही कर रहा है। अब यहां पर सिनेरियो ऐसा बनता है कि जब आपको आ, अपनी मैच्योरिटी दिखानी है, आपको अपना एग्रेशन दिखाना है, आपको अपनी टीम को साथ में लेकर चलना है, तो वहां पर कई बार ये भी हो जाता है कि आप एग्रेशन में थोड़ी सी लाइन क्रॉस कर देते हो और ये कोई नहीं चाहता। तो ऐसे में इस बार गंभीर ने साफ तौर पर कहा है कि आपको इस बार मैं चिल्ला चोट करता हुआ दिखूंगा नहीं। हाँ भाई, जीत का जश्न तो हर कोई क्रिकेटर ही बनाता है, तो जीत का जश्न मनाने में बिल्कुल भी पीछे नहीं रहते हैं, लेकिन एग्रेशन जो है वो उन्होंने बैक सीट पर रख दिया। ये बात इस बार पूरे ipl में दिखाई दी, वरना अभी तक तो वो एक आध दो बार ग्राउंड पर उतर ही चुके होते। गंभीर इन सब चीजों के लिए मशहूर हैं, लेकिन कहीं ना कहीं यही जो उनका एग्रेशन है यही टीम को पुश भी करता है जीत हासिल करने के लिए। और देखो, जीत हासिल करने के लिए भैया थोड़ा तो एग्रेशन चाहिए ही चाहिए, बिना उस एग्रेशन के तो काम बनेगा नहीं। इसके अलावा एक बहुत जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो है भैया गंभीर की लीडरशिप क्वालिटी। गंभीर ने जिस तरीके से अलग अलग मौकों पर एग्जाम्पल सेट किया है लीडरशिप क्वालिटी का, उसके आगे काफी सारी चीजें ऐसी हैं जो कि फीकी पड़ जाती हैं। Gautam Gambhir as a cricketer, as a player, as an MP काफी कुछ कर चुके हैं अपनी टीम के लिए और अपने क्षेत्र के लिए। तो ऐसे में लीडरशिप क्वालिटियां तो उनके उनके अंदर जो है कूट कूट कर भरी हुई है। एंड ऑब्वियसली बात है, अगर किसी क्रिकेटर के अंदर इतनी सारी क्वालिटीज हैं तो आप कभी भी नहीं चाहेंगे कि वो आपकी टीम से अलग हो। जो थोड़े बहुत टाइम के लिए ऐसा हुआ भी तो उसको लेकर मतलब बहुत बहुत हद तक आपको ऐसा प्लेयर चाहिए जो आपको आखिर तक लेकर जाए। क्या कहना है आप लोगों का इस बारे में? क्या आपको लगता है गौतम गंभीर टीम इंडिया के लिए एक बढ़िया कोच साबित होंगे? कमेंट करके जरूर बताएं। मेरे वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।